अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मेन पर्पस है जो एग्जिस्टिंग अकाउंट किसी का IMA पे जो दिया हुआ था वो अभी क्लोज़ हो चुका है और नए अकाउंट से IMA पे क्लेम करना चाहते हैं। और आप इस चैनल पे अगर नए से हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको IMA के हर एक डिटेल्स मिले। जैसे आप लॉगिन करेंगे आपको जो IMA क्लेम का जो यूज़र नेम और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पे मिला होगा उससे लॉगिन करेंगे और फ्रेश एप्लीकेशन यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा कि बैंक थ्रू वन रुपीज़ नेफ्ट का करना है, अगर सेम बैंक है तो। यहाँ पे हम लोग different Bank से कर रहे हैं, सेम यूज़र नेम मतलब जिसका अकाउंट था उन्हीं का दूसरे बैंक का अकाउंट चाहिए, तो उससे हम लोग क्लेम कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेज का क्लेम हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को वो पूछेगा कि whether the depositor is belong to Karnataka या आउटसाइड कर्नाटका। तो हर एक को तो ये नोटिफिकेशन मिलेगा ही मिलेगा। हम लोग कर्नाटका से हैं तो Karnataka with in Karnataka select करेंगे और अपना बैंगलोर, बेसिकली बैंगलोर रूरल है तो बैंगलोर रूरल सेलेक्ट करेंगे। और लोकेशन होगा दोड्डबल्लापुर का हमने सेलेक्ट किया हुआ है जो क्लेम के एड्रेस है। तो उसके बाद में वो नोटिफिकेशन हमें मिलेगा कि आधार से कर रहे हैं या वन रुपीज़ नेफ्ट से कर रहे हैं। बहुत सारे मेरे भाइयों को यहाँ पे डाउट होगा कि IMA का सेम Bank Account चाहिए या IMA से different Bank Account चाहिए। जैसे हमने IMA को ऑलरेडी अकाउंट दिया हुआ था जिससे हमें वो प्रॉफिट मिलता था, वो अकाउंट अगर क्लोज़ हो चुका है तो यहाँ पे नॉन IMA Bank Account को हमें डिक्लेयर करना है। तो इससे पहले हमें क्या करना है, वन रुपीज़ का नेफ्ट ट्रांजैक्शन करना है जो बैंक थ्रू करना है। अगर आप अपने एप्लीकेशन से कर सकते हैं तो भी चलेगा, या नहीं तो बैंक जाके आप वन रुपीज़ का नेफ्ट थ्रू चेक या थ्रू कैश आपके अकाउंट पे डिपॉजिट करेंगे तो आपको UTR नंबर मिलेगा। उस UTR नंबर से यहाँ पे हमें लॉगिन करना है जिससे वो IMA अकाउंट पे रजिस्टर हो जाएगा। तो ये देखिए, जो UTR नंबर दिया गया था वो IMA के डाटाबेस में जो नेम रजिस्टर था उससे मैच हो गया। तो यहाँ पे हमें IMA का आईडी जो था, जो कस्टमर आईडी या क्लाइंट आईडी बोलते हैं, उसे हमें यहाँ पे एंटर करना है। तो एंटर करने के बाद हमें जितना भी हमने इन्वेस्टमेंट किया था, लाइक डिफरेंट मैरिज हो, एजुकेशन हो या मंथली हो, एनुअली हो, सारे प्लान्स जो है हमें स्क्रीन पे दिखाई देंगे। तो इससे हमें क्या होगा, हम जो जो भी इन्वेस्टमेंट किया है उसको सेलेक्ट करके अपना claim form फिलअप कर सकते हैं। जैसे ही मैंने आईडी डाला और फेच किया इन्फॉर्मेशन तो सारे डिटेल्स आ गए।
बस यहाँ पे एक और एक क्या है कि ये पैन वेरीफाइड सक्सेसफुली है, क्योंकि ये जो <clears throat> वेरिफिकेशन है उसको competent authority की तरफ से हो जाएगा। और यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स चेक कर ले ताकि मोबाइल नंबर हो या एड्रेस हो, एडिशनल ईमेल आईडी डालना है या आपको एडिशनल अल्टरनेटिव कॉन्टैक्ट नंबर देना है, तो सब यहाँ पे हम कर सकते हैं। सारे इन्फॉर्मेशन को हम क्रॉस चेक करेंगे। ये देखिए, जो बैंक का मैंने UTR अपडेट किया था वो अपडेट हो चुका है IMA के साथ। हमें मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है, तो कंफर्म करने पे हमें ओटीपी मिलेगा, जिस ओटीपी को आप एंटर करेंगे उसके बाद जो है सबमिट करने पे हमें नेक्स्ट जो है सीएमएस नंबर मिलेगा, जिस सीएमएस नंबर से हमें सेकेंड स्टेज पे जो अपना अमाउंट जो है उसको टैली करने के लिए उसकी बहुत ज़रूरत है। तो जैसे वेबसाइट कंप्लीट होगा इस एप्लीकेशन, ये देखिए सेकंड स्टेज का मेरे को सीएमएस नंबर मिला, तो उस सीएमएस नंबर से हमें लॉगिन करना है। तो यहाँ पे हमें IMA का जितना भी इन्वेस्टमेंट है वो सारा इन्वेस्टमेंट डिटेल्स के साथ मिल जाएगा, जिसे हम टैली कर सकते हैं। अगर कुछ इसमें हमें इन्वेस्टमेंट में एक्स्ट्रा अमाउंट या कुछ है तो उसको भी हमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें डिटेल्स चाहिए। जैसे अगर चेक थ्रू किया है, चेक नंबर या ट्रांजैक्शन नंबर या कैश डिपॉजिट किया है तो डिपॉजिट रिसिप्ट, इन सबको करना है। यदि जैसे ही सीएमएस नंबर से हम लॉगिन करते हैं, do you want to add or modify second stage details, तो इसको हमें क्लिक करके यहाँ पे जो अपना अमाउंट जो इन्वेस्ट किया है उस पर लॉगिन कर सकते हैं। सो, इससे पहले आपको कौन से स्कीम में आपने ऐड किया था उसको हमें एंटर करना है, एलएलपी हो या गोल्ड, तो एलएलपी की स्कीम का है, उसके साथ IMA का आईडी जो है उस IMA का क्लाइंट आईडी हमें एंटर करना है। एंटर करके सबमिट करने पे अपना सारा डिटेल्स मिल जाएगा। तो सारे डिटेल्स कम्प्लीटली चेक करें, कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो, ताकि आइंदा हमें कुछ तकलीफ़ ना हो। तो इंशाल्लाह सब क्रॉस चेक करें, इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना था और कितना डिस्प्ले हो रहा है, क्या सही है अमाउंट। तो यहाँ पे अगर अमाउंट सही है तो जस्ट आपको वहाँ पे क्लिक करना है और सबमिट करना है। अगर अमाउंट मैच नहीं हो रहा है तो हमें उसका जो प्रूफ है, जैसे डिपॉजिट रिसिप्ट हो या नेफ्ट हो या चेक हो, उस नंबर को डिटेल्स दे के हमें फिर उसको अटेस्टेशन मतलब गेजेटेड ऑफिसर के साथ उसको अटेस्ट करवाना है। तो देख लीजिए अमाउंट अगर मैच हो रहा है तो सब कुछ ठीक है और कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा।
और आपको अपना एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा। तो उस एक्नॉलेजमेंट में आप चेक कर लें, कुछ रेड लाइन पे कुछ आपको दिख रहा है, जैसे कि आपको additional authentication करना है या नहीं तो ई अटेस्टेशन करना है नोटरी से, तो वो आपको ज़रूर से करवाना है। उसके लिए 24 फरवरी तक लास्ट डेट है। तो जैसे इसमें मैंने देख रहा हूँ, इस एक्नॉलेजमेंट में रेड लाइन पे दिया गया है कि करना है, क्योंकि बैंक चेंज हुआ है, तो या तो वन रुपी NEFT from same bank तो वो हो नहीं सकता, तो या नहीं तो आधार से बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है फ्रॉम अदर बैंक से। उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको non IMA bank account से कैसे क्लेम करना है वो step by step आपको हेल्प हो जाएगी। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दुआ करें कि जल्द से जल्द हमारे पैसे हमें मिल जाए और हमारे मुश्किल आसान हो जाए, और अपनी दुआ में हमें भी शामिल करें। अल्लाह हाफिज़।